हेलो एवरीवन, मैं हूं Aditi Shah and I welcome you all to Magnet Brains, जहां आपको मिलता है 100% education free from kindergarten to 12th class. तो आज हम करने वाले हैं class 12th accounts का chapter number 11 redemption of debentures का कॉन्सेप्ट पार्ट 2। हम लोग कॉन्सेप्ट पार्ट 1 में काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट देख चुके हैं। अब जो रिमेनिंग कॉन्सेप्ट्स रह गए हैं इस चैप्टर के, वो आज के लेक्चर में हम सारे कवर कर लेंगे। ठीक है, चलो तो बढ़िया। एक बार आगे बढ़ने से पहले मैं चाह रही हूँ कि जो हमने प्रीवियस लेक्चर में that is concept part 1 में कॉन्सेप्ट्स देखे थे उसको जल्दी से ब्रश अप कर लेते हैं। हमने देखा था redemption of debentures का मतलब क्या होता है। ठीक है, इट is like आप अपना डिबेंचर्स को या अपने लोन को रीपे बैक कर रहे हो, उसी को हम क्या बोलते हैं, redemption. Sources of redemption of debentures देखे थे, out of capital, out of profit या out of profit and capital, क्या अच्छा होता है वो हमने डिस्कस किया था। ठीक है, पूरी कहानी सुनी थी हमने एक तरीके से एग्जाम्पल लेकर। और फिर हमने सबसे पहले देखा था कि रिडेम्पशन के पहले सीधे हम रिडेम्पशन वाले दिन जंप नहीं करते हैं, उसके पहले हमें कुछ सेबी गाइडलाइंस, ठीक है, या रूल्स हमें फॉलो करने होते हैं, एक प्रोसीजर फॉलो करना होता है। ठीक है, तो यहाँ स्टेप बाय स्टेप हम देख रहे थे। सबसे फर्स्ट स्टेप जो हमें करना है that is हमें डीआरआर क्रिएट करना होगा। ठीक है, तो creation of debenture redemption reserve. तो ये एक तरह से क्या कर रहे हो आप, एक गुल्लक बना रहे हो। ठीक है, कि आप स्पेसिफिक अमाउंट आप उसमें अपने प्रॉफिट में से निकाल के एक स्पेसिफिक अमाउंट की गुल्लक आप बना के रख रहे हो कि जब रिडेम्पशन होगा तब इसको हम यूज़ करेंगे। बट फिर हमने देखा था कि ये सिर्फ और सिर्फ दिखावटी एंट्री होती है। ठीक है, इसमें कोई रियल कैश आपका ट्रांजैक्शन हो नहीं रहा, ये सिर्फ आप एक दिखावटी एंट्री कर रहे हो कि प्रॉफिट में से हमने एक अमाउंट किनारे रख लिया अपने डीआरआर की गुल्लक में। आ रहा है समझ में? और हमें डीआरआर कितना मेंटेन करना होता है, कम से कम 10% तो आपको डीआरआर मेंटेन करना पड़ेगा। लेकिन अगर सिर्फ आउट ऑफ प्रॉफिट ही हम रिडेम्पशन कर रहे हैं अकेले, तो आपको पूरा पूरा 100% डीआरआर बनाना पड़ेगा। ठीक है, तो ये सारे हमने प्रोविजंस देखे थे। देन हमने जर्नल एंट्री देख ली थी डीआरआर से रिलेटेड। उसके बाद हमने डीआरआई समझा था। तो यहाँ पर क्योंकि ये आपकी रियल एंट्री है कि जो आपने प्रॉफिट में से अमाउंट निकाला है, ठीक है, रिडेम्पशन आप उससे अमाउंट रिडीम करोगे, तो बेसिकली जो अमाउंट आप रिडेम्पशन के लिए यूज़ कर रहे हो उसको आप क्या कर रहे हो, उसको इन्वेस्ट कर रहे हो। वो आइडली आपके पास पड़ा रहेगा तो उस पर आप कुछ भी अर्न नहीं कर पाओगे। तो बेटर क्या है कि आप उसको कहीं पर इन्वेस्ट करो और उस पर इंटरेस्ट या कोई कुछ किसी भी प्रकार की इनकम को अर्न कर लो। आ रहा है समझ में? तो हमने देखा था कि डीआरआई कम से कम आपको 15% बनाना पड़ेगा, बट किस पे, जितने डिबेंचर आप रिडीम कर रहे हो उस पर 15%, उनकी फेस वैल्यू पे 15%। आ रहा है समझ में? अब हमने देखा था एक सबसे इंपॉर्टेंट बात कि डीआरआई जो है वो आपको परचेज करना है फर्स्ट अप्रैल से थर्टीएथ अप्रैल के बीच में ही। तो अगर जैसे रिडेम्पशन जिस भी डेट पे ड्यू है, आपको देखना है कि उसके जस्ट पहले वाला अप्रैल कौन सा है, उसके जस्ट पहले वाला अप्रैल के थर्टीएथ डेट के पहले, थर्टीएथ तीस तारीख के पहले पहले आपको क्या करना है, डीआरआई में इन्वेस्ट करना है, डीआरआई परचेज करना है। आ रहा है समझ में? ठीक है, तो इससे रिलेटेड हमने कुछ क्वेश्चंस भी देखे थे जिससे आपको और अच्छे से क्लैरिटी मिल जाएगी। फिर हमने जर्नल एंट्रीज देखी थी, तो बहुत सिंपल है, डीआरआई में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, investment account debit to bank, ठीक है, तो debenture redemption investment account debit to bank account ये आप कर दोगे।
फिर हमने देखा था कि जब जिस दिन हमारा रिडेम्पशन होता है उस दिन या उससे पहले पहले, ठीक है, तो sale of DRI on redemption, on और बिफोर लिख देती हूँ मैं यहाँ पे, ऑन और बिफोर रिडेम्पशन डेट। जिस दिन रिडेम्पशन हो रहा है उस दिन या उसके पहले पहले जो अब आपने डीआरआई बेसिकली अपनी बेटी की शादी के लिए आपने एक एफडी बनवाई थी एग्जाम्पल, ठीक है, तो अब बेटी की शादी का दिन आ चुका है, that is redemption का दिन आ चुका है, तो उस दिन आप क्या करोगे, आप अपनी एफडी को तुड़वाओगे, एफडी को रियलाइज करोगे और वो पैसे को फिर आप रिडेम्पशन के लिए यूज करोगे। तो इस तरह से आप इसको याद कर सकते हो, ठीक है। तो सेकंड प्रोसेस क्या था, सेकंड स्टेप, इसको हम थर्ड स्टेप नाम दे देते हैं, ठीक है। फर्स्ट स्टेप क्या था, डीआरआर क्रिएट करना है। सेकेंड स्टेप क्या था, डीआरआई में इन्वेस्ट करना है। थर्ड स्टेप क्या हो जाएगा कि भाई रिडेम्पशन वाले दिन आने के पहले पहले या रिडेम्पशन वाले दिन हमें अपना डीआरआई को बेचकर रियलाइज करना है, अपने इन्वेस्टमेंट्स को रियलाइज करना है। आ रहा है समझ में? इन्वेस्टमेंट्स को बेच देना है, उससे हमें पैसा मिल जाएगा। और अब हम आगे बढ़ेंगे। हमने सबसे पहले देख लिया था कि डीआरआर डीआरआई कौन सी कंपनीज को बनाना है, ये पूरा एक टेबल हमने बहुत डिटेल में डिस्कस किया था। तो ये तीन स्टेप्स के बाद डीआरआर, डीआरआई और डीआरआई को बेचने के बाद अब हमारा वो ऐतिहासिक दिन आ जाएगा, ठीक है, या बेटी के शादी का दिन आ जाएगा या redemption of debentures का दिन आ जाएगा। उस दिन हम क्या करेंगे वो हम देखेंगे। तो फोर्थ स्टेप, फोर्थ प्रोसीजर आपका क्या हो जाएगा कि जिस दिन आप रिडीम कर रहे हो, on the date of redemption, आप रिडेम्पशन की एंट्रीज क्या करोगे, ठीक है, समझ में आया? तो अभी तक तो आपने क्या किया, एक गुल्लक बना ली, इन्वेस्टमेंट कर लिया, तो आपने गुल्लक बना के रख ली, इन्वेस्टमेंट कर लिया, आपने पूरी तैयारी कर ली। अब बेटी के शादी का दिन आया, उसके पहले आपने क्या किया, इन्वेस्टमेंट को बेच के पैसा रियलाइज कर लिया। अब, अब फाइनली रिडेम्पशन की जो हमारी एंट्रीज होंगी वो ये होंगी। बहुत सिंपल है, जब डिबेंचर को इशू करते हो तब क्या करते हो, जितना भी परसेंटेज डिबेंचर अकाउंट क्रेडिट करते हो, आ रहा है समझ में, क्योंकि वो एक तरीके से लोन है। अब इस लोन को आप रीपे करने जा रहे हो, रिडीम करने जा रहे हो, तो क्या करोगे, लोन लाइबिलिटी एक तरीके से आपकी कम हो रही है, तो लाइबिलिटी जब कम होती है तो क्या करते हैं, डेबिट करते हैं। तो परसेंटेज डिबेंचर अकाउंट डेबिट कर दोगे, कितने अमाउंट से, हमेशा परसेंटेज डिबेंचर अकाउंट आपका डेबिट होगा या क्रेडिट होगा, फेस वैल्यू अमाउंट से ही होगा। आ रहा है समझ में? तो परसेंटेज डिबेंचर अकाउंट डेबिट कर दोगे। अगर आपने वादा किया है कि रिडेम्पशन के समय हम प्रीमियम देंगे, तो उस, उस तरह जब आपने इशू किया होगा वो डिबेंचर, तब प्रीमियम को आपने लाइबिलिटी की तरह क्रिएट किया था, आप उसको भी पे बैक करने का समय आ चुका है, तो प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन अकाउंट को भी क्या करोगे, डेबिट। आ रहा है समझ में? तो जैसे आपने सौ रुपये का डिबेंचर था उसको आप एक सौ दस रुपये में रिडीम करोगे, तो सौ रुपये परसेंटेज डिबेंचर अकाउंट में डेबिट में कितना आ जाएगा, सौ रुपये। दस रुपये का प्रीमियम भी देने वाले हो, एक्स्ट्रा प्रीमियम देने वाले हो, तो premium on redemption account debit दस रुपये। टोटल एक सौ दस रुपये आपको किसको देना होगा, डिबेंचर होल्डर्स अकाउंट को, जिनसे आपने लोन लिया है।
बिल्कुल इसको लोन की एंट्री की तरह देखोगे तो आपको बहुत ईजी लगेगा। आ रहा है समझ में? तो रटना नहीं है। फिर से मैं एक बार जल्दी से एक्सप्लेन करती हूँ। परसेंटेज डिबेंचर अकाउंट डेबिट करेंगे, कुछ भी प्रीमियम अगर हम दे रहे हैं रिडेम्पशन के समय उसको भी डेबिट करेंगे, और उन दोनों का टोटल आपको देना होगा किसको, डिबेंचर होल्डर्स अकाउंट। आ रहा है समझ में? तो ये आपकी एंट्री हो जाएगी बीइंग अमाउंट ड्यू। तो ये आपने अमाउंट ड्यू कर दिया कि आपको टोटल डिबेंचर होल्डर्स को कितना पैसा देना बनता है। आ रहा है समझ में? फर्स्ट, फर्स्ट एंट्री समझ में आ गई रिडेम्पशन की। नेक्स्ट एंट्री क्या हो जाएगी, debenture holders account debit to bank. तो जैसे एक सौ दस रुपये आपको डिबेंचर होल्डर्स को देना है, तो आप यहाँ पर क्या एंट्री कर दोगे, एक सौ दस रुपये से debenture holders account debit to bank. तो यहाँ पे आपने पूरी अपनी लोन, अपनी लाइबिलिटी को रीपे बैक कर दिया, अपनी लाइबिलिटी को चुका दिया। आ रहा है समझ में? तो ये एंट्री क्या हो जाएगी, बीइंग पेमेंट मेड, आपकी नरेशन हो जाएगी। ठीक है, क्लियर हो गया? तो इसमें कोई डाउट तो नहीं है। On the date of redemption आप क्या एंट्रीज करोगे, जल्दी से देखो इन दोनों एंट्रीज में। बहुत सिंपल है। लोन आपने कितना आपको वापस करना है वो डेबिट कर रहे हो, उस पर कितना प्रीमियम देना है वो डेबिट कर रहे हो, टोटल अमाउंट आप डिबेंचर होल्डर्स में क्रेडिट कर रहे हो, और देन उस टोटल अमाउंट को आप डिबेंचर होल्डर्स को पे कर रहे हो। ठीक है, चलो अब फोर्थ स्टेप भी देख ली। अब पूरा रिडेम्पशन वगैरह सब हमारा कंप्लीट हो गया। ठीक है, बेटी की शादी हमारी हो गई, अच्छे से हो गई। अब क्या करना है, अब वो जो एक डीआरआर का गुल्लक आपने बना के रखा था, वो एक बेटी की शादी के लिए गुल्लक बना के रखा था, क्या उसका कुछ भी यूज़ है? नहीं। जब रिडेम्पशन कंप्लीट हो गया तो अब उसका भी कोई यूज़ नहीं है। तो फिर क्या करेंगे, उस स्पेसिफिक गुल्लक, डीआरआर क्या होता है, एक स्पेसिफिक रिजर्व होता है, ठीक है, तो उस स्पेसिफिक गुल्लक से हम उसको एक जनरल गुल्लक में ट्रांसफर कर देंगे, क्योंकि डीआरआर से आप, डीआरआर में से आप कभी भी पैसा यूटिलाइज या फंड यूटिलाइज नहीं कर सकते। आ रहा है समझ में? क्योंकि वो स्पेसिफिक रिजर्व है, उसको आप सिर्फ डिबेंचर रिडेम्पशन के लिए ही यूज़ कर सकते हो, ये हमने पढ़ा था। अब क्या हो गया कि रिडेम्पशन हो गया कंप्लीट, तो अब क्या करेंगे, अब जो डीआरआर का पैसा है उसको हम एक तरीके से जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करने की एंट्री कर देंगे। ठीक है, तो ये भी एक फॉर्मेलिटी एंट्री है जो आप दिखाते हो कि भाई हमने पहले अलग करके रखा था, स्पेसिफिक रिजर्व बना के रखा था, अब उस स्पेसिफिक रिजर्व को हम जनरल रिजर्व में ट्रांसफर कर रहे हैं। बस इतनी सी बात है, बड़ा ईजी है। तो after debentures have been redeemed, DRR is transferred to general reserve. आ रहा है समझ में? तो यहाँ पर हम इस तरह से बना लेते हैं, ड्रॉ कर लेते हैं, तो आपको और आसानी होगी। तो ये हमारी डीआरआर की गुल्लक है, ठीक है। अब डीआरआर की गुल्लक से हम क्या करेंगे, हम जनरल रिजर्व को ऐसे बना लेते हैं, ठीक है। तो डीआरआर की गुल्लक से अमाउंट हम ट्रांसफर कर देंगे कहाँ पे, जनरल रिजर्व में।
ठीक है, जब पूरा रिडेम्पशन वगैरह कंप्लीट हो जाएगा। इसकी जर्नल एंट्री क्या हो जाएगी, बड़ा सिंपल है। जब डीआरआर की गुल्लक क्रिएट करते हो, रिजर्व क्रिएट करते हो, तो क्या करते हो, क्रेडिट करते हो। अब उस गुल्लक को आप एक तरीके से फोड़ रहे हो तो क्या कर दोगे, डेबिट। तो debenture redemption reserve account debit हो जाएगा। ठीक है, टू, अब ये इस रिजर्व में ट्रांसफर कर रहे हैं तो ये लाइबिलिटी एक तरीके से कम हो रही है, इसको डेबिट करोगे। ये लाइबिलिटी बढ़ रही है तो इसको क्रेडिट करोगे। तो debenture redemption reserve account debit to general reserve account, बड़ा ही सिंपल है। Amount of DRR transfer to general reserve. तो कुछ भी रटने की जरूरत नहीं है, ठीक है, इसलिए मैंने आपको एग्जाम्पल दे दे के ये चीज़ समझाई है। क्लियर हो गया? अब देखो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है इसमें जो समझनी है, जो आप क्वेश्चंस के थ्रू और बेटर वे में समझ पाओगे, बट मैं अभी आपको एक बार सिर्फ ब्रीफ कर देती हूँ। A company has the option to transfer amount of DRR to general reserve either proportionate amount after every redemption या full amount after redemption of all debentures. देखो बड़ा सिंपल है, मैंने लोन लिया 10 लाख का, अब क्या ज़रूरी है कि वो 10 लाख का लोन मैं एक बार में ही पूरा 10 लाख रीपे कर दूंगी? ज़रूरी नहीं है, ठीक है। हो सकता है मैं थोड़ा-थोड़ा करके वापस करूं, हो सकता है मैं पहले 4 लाख दूं, फिर मैं 3 लाख दूं, फिर मैं 3 लाख दूं, ठीक है। तो इस तरह से आप इंस्टॉलमेंट में भी रिडीम कर सकते हो, ठीक है, आ रहा है समझ में? तो यहाँ पर क्या होता है, हम जितना जितना रिडीम करते जाते हैं, ठीक है, जैसे मैंने 10 लाख रुपए एग्जाम्पल, यहाँ पर एक जल्दी से एग्जाम्पल देख लो, जैसे मैंने 10 लाख रुपए के डिबेंचर्स मुझे रिडीम करने हैं, तो 10 लाख का 10% दैट मीन्स कितना हो जाएगा, 1 लाख रुपीस। तो यहाँ पर आपको अपने डीआरआर की गुल्लक में कितना बना के रखना पड़ेगा, 1 लाख रुपए। तो आपने 1 लाख रुपए अपने डीआरआर की गुल्लक में ट्रांसफर कर लिया, ठीक है, सरप्लस बैलेंस से। अब क्या होगा, जैसे जैसे मैं रीपे करती जाऊंगी अपना लोन, जैसे जैसे मैं डिबेंचर्स को रिडीम करते जाऊंगी, उससे रिलेटेड इसमें जो अमाउंट पड़ा हुआ है उसको मैं जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करती जाऊंगी। आ रहा है समझ में? तो जैसे सबसे पहले मैंने वापस किए 4 लाख, ठीक है, तो 4 लाख का 10% that mean, that means 40,000। अब जो इस डीआरआर में 40,000 पड़ा हुआ है इस 1 लाख में से, उसका कोई यूज़ नहीं रह गया क्योंकि हमने 4 लाख रुपए तो वापस कर दिए। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर 40,000 जो है ट्रांसफ़र कर देंगे जनरल रिजर्व में, ठीक है। फिर अगले रिडेम्पशन की डेट आएगी, ठीक है, 1 साल बाद या 2 साल बाद जब भी, ठीक है। अगला रिडेम्पशन जब ड्यू होगा, अब सपोज मैंने इस बार कितना रीपे कर दिया, मैंने इस बार थर्टी, अ, सॉरी, 3 लाख हम, मैंने रीपे कर दिया लोन, तो 3 लाख का 10% दैट मीन्स 30,000 इसमें पड़ा हुआ है, तो मैं क्या करूँगी, 30,000 अगेन इसमें रिडेम्पशन कंप्लीट होते ही जनरल रिजर्व में ट्रांसफ़र कर दूंगी, ठीक है, आ रहा है समझ में? अब लास्ट 3 लाख बचे हुए हैं आपके 10 लाख में से जो आपको रीपे करना है। अब लास्ट 3 लाख जब मैं रिडीम कर दूंगी तो रिडेम्पशन की एंट्रीज के बाद जो मैं हमने देखे थे, हर बार रिडेम्पशन पे ये 2 एंट्रीज तो आपकी होंगी ही होंगी, समझ में आ रहा है? रिडेम्पशन की एंट्रीज कंप्लीट होने के बाद फिर आप लास्ट एंट्री जो है एक तरीके से ये कर दोगे कि अब आपकी क्या एंट्री हो जाएगी, अगेन जो बचा हुआ थर्टी थाउजेंड है आपका डीआरआर में वो आप जनरल रिजर्व में ट्रांसफर कर दोगे। तो इस तरह से टुकड़ों टुकड़ों में आप डीआरआर में जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करते जाओगे, जिसको हम बोलते हैं प्रपोर्शनेट अमाउंट ट्रांसफर करते जाओगे। या एक तरीका तो ये हो गया, या एक तरीका ये हो गया कि आपने पूरा रिडेम्पशन कर लिया कंप्लीट, पूरे दस लाख रुपए आपने जब रीपे कर दिया इकट्ठा, आप फिर क्या करोगे, जो एक लाख है एक बार में ही पूरा जनरल रिजर्व में ट्रांसफर कर दोगे। तो या तो टुकड़ों टुकड़ों में भेजो या एक साथ भेजो, ठीक है, बात एक ही है, बस एक तरह से प्रेजेंटेशन या ट्रीटमेंट का डिफरेंस है, ठीक है। तो जो भी आपको क्वेश्चन देखना होगा, हम जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो क्वेश्चन जैसा बोलता है उसके अकॉर्डिंगली हम ये सब चीज़ें देखेंगे। अगर क्वेश्चन इज साइलेंट, कुछ भी नहीं बोलता और हम टुकड़ों टुकड़ों में रिडीम कर रहे हैं, तो हम टुकड़ों टुकड़ों में अपना डीआरआर से जनरल रिजर्व में भी ट्रांसफर करते जाएंगे। बट अगर क्वेश्चन में स्पेसिफाई कर दिया कि भाई जब पूरा अमाउंट रिडीम होगा उसके बाद ही जनरल रिजर्व में ट्रांसफर होगा डीआरआर, तब हम वैसा ट्रीटमेंट करेंगे। आ रहा है समझ में? तो ये जल्दी से नोट कर लो, ठीक है। यहाँ पर मैं एक ड्राइंग बना देती हूँ जिससे आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये एक सिंबॉलिक ड्राइंग बना देती हूँ मैं यहाँ। तो ये हमारा डीआरआर है और ये हमारा जनरल रिजर्व है। तो फर्स्ट पॉइंट में क्या होगा, proportionate amount after every redemption. तो हर रिडेम्पशन के बाद टुकड़ों टुकड़ों में आपका डीआरआर से जनरल रिजर्व में आप ट्रांसफर करते जाओगे, जो भी प्रोपोर्शनेट अमाउंट आप रिडीम करते जा रहे हो। फुल अमाउंट आफ्टर रिडेम्पशन, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो आपका डीआरआर है पूरा रिडेम्पशन कंप्लीट होने के बाद एक बार में ही इकट्ठा अमाउंट आप जनरल जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करोगे, ठीक है, टुकड़ों टुकड़ों में नहीं। समझ में आ रहा है? ठीक है, तो हर बार एंट्री आपकी यही होनी है। बिल्कुल क्लियर हो गया? जल्दी से इसको भी नोट कर लो, इसमें कोई डाउट हो तो पूछ लो, ठीक है। तो ये हमने सारे स्टेप्स देख लिए। अब एक ज़रा छोटा सा पॉइंट देख लेते हैं, methods of redemption of debentures, ठीक है। अभी मैंने डिस्कस किया इसलिए अब आपको ऑलरेडी ये चीज़ पता है। देखो डिबेंचर्स को आप कैसे रिडीम कर सकते हो, या तो लमसम ऑन मैच्योरिटी, या तो एक साथ आप पूरा दस लाख रुपए आप लमसम रीपे कर रहे हो मैच्योरिटी डेट पे, या इंस्टॉलमेंट में by draw of lot method बोलते हैं उसको, ठीक है। या तो जैसे मैंने बताया था चार लाख पहले दिए, फिर अगले ड्यू डेट पे तीन लाख, फिर अगले ड्यू डेट पे तीन लाख, कुछ भी अमाउंट हो सकता है, ठीक है, कुछ भी रेशियो हो सकता है, तो वो क्वेश्चन में आपको दिया रहेगा। By purchase from open market and by conversion. तो ये जो दो मेथड है, खुशखबरी ये है कि ये आपको सिलेबस में नहीं है, तो आपको सिर्फ ये दो मेथड्स करने हैं, लमसम और instalment by draw of lots. ठीक है, परचेज फ्रॉम ओपन मार्केट और कन्वर्जन हमें सिलेबस में नहीं है इंक्लूड। क्लियर हो गया? तो लमसम मैच्योरिटी वाले क्वेश्चंस में क्या होगा, बस एक बार आपका रिडेम्पशन होगा, इकट्ठा रिडेम्पशन हो जाएगा। और यहाँ पर instalment by draw of lots में क्या होगा, यहाँ पर आपका टुकड़ों टुकड़ों में रिडेम्पशन होगा। ठीक है, अब उसमें आपका D R R, D R I किस तरह से आपका ट्रीटमेंट होगा, वो आप जब मैं क्वेश्चंस आप देखोगे, मेरे क्वेश्चन वाले लेक्चर्स देखोगे, मैंने एक एक क्वेश्चन आपको सॉल्व करवाया है, एक एक इलस्ट्रेशन सॉल्व करवाया है, तो आपको बिल्कुल डाउट नहीं आएगा। ठीक है, बस ये कॉन्सेप्ट वीडियो में एक ब्रीफ आपको मिल गया कि क्या कैसे होता है। अब इतना आप जल्दी से नोट कर लो, इसमें कोई डाउट हो तो पूछो, बाकी प्रैक्टिस हम करेंगे क्वेश्चंस की बहुत अच्छे से। ठीक है, इन कॉन्सेप्ट्स में कोई भी डाउट हो तो पूछ लो। चलिए, तो अब ये सारे कॉन्सेप्ट सीखने के बाद हम एक छोटी सी समरी बना लेते हैं, जिससे हमें जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको बहुत आसानी होगी। समरी में हमारा स्टेप वाइज हम लिख लेते हैं। सबसे फर्स्ट स्टेप हमारी क्या होगी, क्रिएट डीआरआर। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व की गुल्लक क्रिएट करनी पड़ेगी। ठीक है, कितनी, 10% या 100%, जो भी केस हो। 10% अगर आपका out of profits and capital चल रहा है, और अगर स्पेसिफाई किया है कि आउट ऑफ प्रॉफिट्स अलोन हम रिडीम करने वाले हैं, तो आपको 100% डीआरआर बनाना पड़ेगा। ठीक है, तो 10% या 100% जो भी आपका एप्लीकेबल हो on outstanding face value of debentures. तो आपका एक तरीके से कितना लोन की फेस वैल्यू आउटस्टैंडिंग है वो उस पर आप 10% या 100% जो भी एप्लीकेबल है एज पर लॉ उसका आप अमाउंट से डीआरआर क्रिएट करोगे। ठीक है, तो फर्स्ट स्टेप क्लियर हो गई। सेकेंड स्टेप क्या करोगे, अच्छा एक चीज और लिख लेते हैं, ये आपको टेबल के अकॉर्डिंगली देखना पड़ेगा। ठीक है, if if required by law, तो अगर आपको डीआरआर हर बार नहीं बनाना है, आपने जो टेबल देखी थी यहाँ पर, अगर आपको लॉ के अकॉर्डिंगली डीआरआर बनाने का मैंडेटरी प्रोविजन है तो आप बनाएँगे, अगर नहीं बोला गया है डीआरआर रिक्वायर्ड नहीं है तो आप नहीं बनाएँगे। ठीक है, आ रहा है समझ में? चलिए नेक्स्ट, इसके बाद क्या होगा, सेकेंड स्टेप होगी आपकी डीआरआई में इन्वेस्ट करने की। ठीक है, तो परचेज या इन्वेस्ट इन डीआरआई। ठीक है, इसको मैं अलग कलर से लिखती हूँ ताकि अलग से हाईलाइट हो। सबसे पहले डीआरआर क्रिएट करना है, देन हमें डीआरआई परचेज करना है, इन्वेस्ट करना है डीआरआई में। ठीक है, कितना अमाउंट, 15% of debentures, 15% of face value Face value of debentures to be redeemed. ठीक है, तो ये हमेशा ध्यान रखना है कि जितने टोटल आउटस्टैंडिंग डिबेंचर्स हैं उन पे 10% बनेगा डीआरआर, और जितने डिबेंचर आप रिडीम कर रहे हो, ठीक है, 10 लाख में से अगर आप 3 लाख ही रिडीम कर रहे हो तो डीआरआई आपको 3 लाख पे 15% निकालना पड़ेगा। समझ में आ रहा है, 10 लाख पे नहीं। तो ये डिफरेंस समझ में आना बहुत ज़रूरी है। Purchase, invest in DRI, that is 15% of face value of debentures to be redeemed. तो ये भी तब होगा अगर आपका लॉ रिक्वायर करता है तो, इफ रिक्वायर्ड बाय लॉ। आ रहा है समझ में? दोनों स्टेप्स क्लियर हो गई। अब क्या होगा थर्ड स्टेप आपकी, जल्दी से बताओ। अब बेटी की शादी का दिन आने वाला है या आ चुका है, तो ऑन और बिफोर रिडेम्पशन आपको क्या करना पड़ेगा, डीआरआई को बेचना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पर लिख देते हैं सेल और realise DRI on और बिफोर रिडेम्पशन डेट। आ रहा है समझ में? ठीक है, इतना क्लियर हो गया। देन फोर्थ पॉइंट, अब क्या करोगे आप, रिडेम्पशन ऑन रिडेम्पशन डेट, ठीक है, amount due and paid to debenture holders. तो अमाउंट ड्यू करने की भी एंट्री करेंगे और उसको पे करने की भी एंट्री करेंगे। इस सेंटेंस को पढ़ के आपको ये चीज़ याद आ जाएगी। आ रहा है समझ में? And last but not the least, क्या अब रिडेम्पशन कंप्लीट हो जाएगा जब आप पेमेंट कर दोगे डिबेंचर होल्डर्स को, तो आपको क्या करना है, डीआरआई तो आपने रियलाइज कर लिया, लेकिन अब ये डीआरआर की गुल्लक फालतू में पड़ी हुई है, इसको आप क्या करोगे, ट्रांसफर कर दोगे टू जनरल रिजर्व। ठीक है, तो transfer DRR to general reserve.
समझ में आ गया? तो ये समरी से पूरे आपके कॉन्सेप्ट्स एक तरह से रिवाइज हो गए। सबसे पहले क्या करना है, डीआरआर क्रिएट करना है, डीआरआर की गुल्लक बनानी है अगर लॉ रिक्वायर करता है तो। देन आपको इन्वेस्ट करना है डीआरआई में, बट ये इन्वेस्टमेंट थर्टीएथ अप्रैल के पहले पहले होना चाहिए, जो रिडेम्पशन के पहले जस्ट अप्रैल आ रहा है उसके थर्टीएथ डेट के पहले पहले आ रहा है, समझ में? तो हमेशा डीआरआर बनेगा outstanding face value of debentures पे, एंड डीआरआई होगा आपका फेस वैल्यू ऑफ डिबेंचर्स जो रिडीम करने हैं उस पर निकलेगा 15%। ठीक है। अब डीआरआर डीआरआई आपने अपडेट कर लिया, उसके बाद क्या करना है, जब आपका रिडेम्पशन का डेट ड्यू होगा उस दिन या उसके पहले पहले आपको अपना डीआरआई रियलाइज करना पड़ेगा। देन रिडेम्पशन डेट पर आपको अमाउंट ड्यू करके डिबेंचर होल्डर्स को पे करना होगा एंड देन लास्ट में डीआरआर को जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करना होगा। ठीक है, समझ में आ रहा है? तो क्लियर हो गया। चलिए, तो आई होप आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट्स वाइज ये चैप्टर अच्छे से क्लियर हो गया है। तो कॉन्सेप्ट्स में हमने सारे कॉन्सेप्ट्स पूरे ब्रशअप कर लिए, अच्छे से समझ लिया, बट इसकी क्लैरिटी और इसमें कॉन्फिडेंस आपको तभी आएगा जब आप इसके सारे क्वेश्चंस को देखोगे। मैंने आपके साथ एक एक क्वेश्चन क्लास में डिस्कस किया है, तो आपको बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जनरली ये चैप्टर आप लोगों को डिफिकल्ट लगता है, बट आई होप ये कॉन्सेप्ट समझने के बाद अब आपको ईजी लग रहा होगा। ठीक है, क्वेश्चंस और देख लेना, आपका 100% रॉक सॉलिड हो जाएगा ये चैप्टर। ठीक है, तो आई गारंटी यू, अगर आप मेरे साथ अच्छे से क्वेश्चंस भी देख लेंगे, मेरे लेक्चर्स देख लेंगे, तो आपको अच्छे से ये चैप्टर 100% समझ में आ जाएगा विदाउट एनी डाउट। चलिए, तो आज के लिए इतना ही। हमारे कॉन्सेप्ट्स कंप्लीट होते हैं chapter number 11 redemption of debentures के। तो आई होप अच्छे से सब समझ में आए। कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में लिखना नहीं भूलना है एज ऑलवेज। चलिए, तो stay tuned, good bye, take care.